Rajasthan बोर्ड की बची हुई परीक्षाओं के आयोजन को लेकर मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने उचित व्यवस्था करने के निर्देश दिए हैं, ताकि इस महामारी के दौर में छात्रों को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी न हो। परीक्षाओं को लेकर बुलाई गई बैठक में मुख्यमंत्री Ashok Gaholt ने जून में ही कक्षा 10वीं और 12वीं की परीक्षा करवाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के कारण स्थगित की गई विभिन्न विषयों की बोर्ड परीक्षाएं कराने का निर्णय लिया गया है। इसके लिए शिक्षा विभाग के अधिकारियों को समुचित व्यवस्था करने के निर्देश दिए हैं। वहीं इसके मद्देनजर सभी परीक्षा केंद्रों पर परीक्षार्थियों और अध्यापकों के लिए मास्क पहनना, साथ ही सैनिटाइजर का उपयोग करना अनिवार्य होगा। साथ ही विद्यार्थियों के परीक्षा केंद्र पर आवागमन और परीक्षा के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग के नियम की सख्ती से पालना करनी होगी। इसके अलावा आवश्यकता के अनुसार परीक्षा केंद्रों की संख्या बढ़ाने का सुझाव भी दिया गया। वहीं जिन स्कूल भवनों में क्वारंटाइन सुविधाएं संचालित की जा रही हैं, उन भवनों को परीक्षा से पहले तय प्रोटोकॉल के अनुसार सैनिटाइज करना और साथ ही स्वास्थ्य सुरक्षा मानकों की संपूर्ण व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी। इस बैठक में शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा, मुख्य सचिव डीबी गुप्ता, अतिरिक्त मुख्य सचिव निरंजन आर्य, स्कूल शिक्षा शासन सचिव मंजू राजपाल समेत आला अधिकारी मौजूद रहे।